कि यह वेल्कम बैक तो मैं यूप जैने काट्रेस माइनम इस तर्फान और फिर एक न्यूवीडियो के साफ में मैं रही हो और बेसाथ है टाटा पंच का सेकंड तो फिरियन जीजिस का नहीं है एकॉंप्लिस और एकॉंप्लिस में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है क्या क सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं की आपको कुछ इस तरीके से देखने का मिलेगी जो की स्मार्ट की रहेगी जिसके अंदर आपका लोक का L option and unlock option होता है साथ ही आपको इसमें follow me headlamp option मिलता है और साथ ही इसमें आपको बूट को बिना unlock की एक्सिज करने का भी option आपको स्मार्ट की के अंदर देखने को आपको मिलेगा तो टाटा पंच के जो आपका second top variant रहेगा उसमें आपको दो स्मार्ट की मिलेंगी जो किस तरह की की आपको की मिलती है अगर फ्रेंट प्रोफायल की हम बात करें तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा सेंटर में का लोगो एंड वाइड एंगल में आपको एक काफी बड़ी सी गिल सेफ मिलती है और साथ ही इसमें आपको ट्राइयरो डिजाइन भी देखने को मिलता है जिसके अंदर से होड मिजीवल होता है और इसी के जस्त नीचे आपको हमिट लाइन देखने को मिलेगी जो की साइट स आपको इसमें टर्न इंडिकेटर आपको देखने को मिलता है इसके बाद बात कर लेते हैं इसकी हैड्लैम्प की हैड्लैम्प आपको इसमें हैड्लैम्स देखने को मिलेंगी प्रोजेक्टर हैड्लैम्स नहीं आपको देखने को मिलती है और साथ ही इसमें नीचे की तरफ गेंगेविए जिसमें ट्राइयर डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है तो प्रेंट फॉफाइल इसकी काफी आग्रेसिव सी रखी हुई है जो कि काफी मस्कृलर सी देखने को लगती है अगर हम बात करें तो आपको इसमें आपको हाइपर वीग को मिलते हैं इसमें टायर की जो प्रफाइल रहेगी वह 185, 70, 15 आपको देखने को मिलेगी और यह एलोई नहीं है यह हैपर वील है यानि इसकी जो रिम की जो डिजाइन की गई है वह वील कवर के अकोडिंग ही डिजाइन की गई है जो की काफी अच्छी लग रही है देखने के लिए एंड साइड की अगर हम बात करें तो इसमें पूरी कार के अंदर आपको साइड में पूरी एक वील आप एंड साइड कलाइडिंग देखने को मिलेगी जो की आपको मिनी एस्यूवी की फिल कराएगी आपको इसमें बॉडी कलर्ट देखने को मिलेंगे जिसके साथ में आपको टैनी इंडिकेटर ओप्षन देखने को मिल जाता है साथ ही इसका जो एप रहेगा वह भी आपको पेंटी डी मतलब सिंगल कलर टॉन में ही देखने को मिलेगा इसमें मैट फिनिक्स ब्लैक का ओप पर मैं करूं तो साइड रोप में भी आपको रूफिल्स नहीं देखने को मिलती है अब बात करें इस गाड़ी के ग्राउंड केंट्स की गाड़ी का ग्राउंड केंस आपका वह सेम वें 87 mm का आपको देखने को मिलता है अब बात कर लेते हैं रियर प्रफायल की रियर प्रफायल में आपको नपॉप में आपको स्टोप लैंप का ओप्शन एंड इंटीगरेटर स्पॉईलर आपको देखने मिलता है है इसमें आपको यहाँ पर रहिनों की बैजिंग देखने को मिलेगी एंड इस व needing के यंदर पंच की बेजिंग आपको देखना को मिल जाती है तो CT lijm के अगर हम बात करें तो आपको led अलेडी आपको देखना को मिलेंगे जिस इसके with stris करी करें हुआ ज ए मिलें जाता है साइड मेरेई देखना को मिल जाते हैं साइट से यहां पर कुछ skirting इस तरीकिस आपको देखना को मिल जाते हैं कितो तो रियर प्रोफाइल भी आपको कुछ इस तरीके से देखना को मिलती ऑफ मेश मेटीज भही देखना को मिल जाता है जो गया अब ही टौप सब्सक्राइब के वीडियो में एक्स्क्लेंग कियाता है एंड पासल ट्रे भी आपको इसी वेरिंट में भी देखनों को मिल जाती है कि अधिसाइट के डॉर हैंडल पे भी आपको रिकर्ष तेखनों को मिलेगा जैसे कि आपने टॉप रिंट में देखा है अब देख लेती हैं इस गाड़ी के इंटियर को डॉर जैसे कि मैंने आपको बता है 90 डिक्री डॉर ओपन आपको इस वेरिंट के अंदर भी आपको देखनों को मिलेंगे तुल टॉन आपको इस वेरिंट में भी देखनों को मिल जाते है फोर पार विंडो एंड इसी वेरिंट में भी आपको पुस बटन स्टार्ट आडल स्टॉप स्टार्ट एंड दोनों मॉड्स वो देखनों को मिल जाते हैं एंड सेवन इसका इंफोटेंडमेंट जो की हर्बन कार्डन का है कि इंस्टूमीटर कर आश्टर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा कि इस टेरिंग मांटिंग कंट्रोल एंड क्रूज कंट्रोल भी आपको इस वेरिंट के अंदर देखने को मिल जाते हैं काफी बड़ा सा आपको ग्लब बॉक्स सेंवेरिंट के अंदर भी आपको देखने को मिल जाता है यह डूर भी आपको 90 डिग्री ओपन देखने को मिलेगा एंड इसमें एक चेंजिस यह भी है कि रियर सीट एंड बैक में आपको कोई आमस्ट नहीं देखने को मिलता है एंड हैडस आपको अजेस्टबल नहीं मिलेंगे इंटिगेटिट आपको हैडस देखने को मिलते हैं तो फ्रेंड्स मैंने जो इसकार करी आपको फीचर जो है आपको टॉप रिंट में और इसमें क्या फीचर नहीं है और इसमें आपको किस तरह किसकी गाड़ी की लुक देखने को मिलेगी वो सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो में एक्स्प्रेंट कर दी हैं दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राब कर दें लाइक करें और कमेंट भी करें थैंक्यू सो मच